Hello दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की इस video में मैं आपको एक 4440 ड्यूल ic amplifier बना के दिखाने वाला हूँ। ये बोर्ड मैंने एक लोकल इलेक्ट्रॉनिक शॉप से ख़रीदा था और ये बोर्ड का वायरिंग आपको करने की ज़रूरत नहीं रहती, ये बोर्ड वायरिंग के साथ ही आता है। उसके बाद हमें सब कुछ कनेक्शन करना पड़ता है। तो दोस्तों मैंने इस बोर्ड के साथ यहाँ पर दोस्तों बास ट्रेबल वॉल्यूम मैंने कनेक्शन कर लिया है। दोस्तों ये जो बोर्ड है वो मोंटी का बोर्ड है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। तो दोस्तों ये जो बोर्ड है उसमें ड्यूल आईसी है 4440 और ये बोर्ड में दोस्तों जो भी वायर है उसका कहाँ पर मैं क्या कनेक्शन करना है सब कुछ बताया है। तो दोस्तों ये जो चार येलो वायर है दोनों आईसी का है, तो इसी के साथ दोस्तों स्पीकर कनेक्शन करना है। और ये है दोस्तों वॉल्यूम का, तो उसी के साथ मैंने पोटेंशियोमीटर कनेक्शन किया है। उसके बाद दोस्तों ये बैलेंस का एक भी कनेक्शन कर लिया है। और ये वाला है दोस्तों वायर, उसी के साथ दोस्तों में ब्लूटूथ पैनल कनेक्शन करना है ऑडियो इनपुट करने के लिए। ये बोर्ड दोस्तों प्योर डीसी 12 वोल्ट से ऑपरेट होने वाला बोर्ड है। तो यहाँ से दोस्तों आपको 12 वोल्ट डीसी इनपुट करना है और यहाँ से दोस्तों 5 वोल्ट आउटपुट है ब्लूटूथ पैनल के लिए। और मैंने यहाँ पर बास टेबल भी कनेक्शन कर लिया है। तो ये जो पोटेंशियोमीटर है उसका कनेक्शन आप भी कर सकते हो, मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों ये जो 4440 ic board है उसको सेट करने के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पर लिया है कैबिनेट। तो एक कैबिनेट दोस्तों पुराना वाला है। अगर आप चाहो तो दोस्तों आप सस्ते में आप कैबिनेट बनाना चाहते हो तो दोस्तों एमडीएफ बोर्ड या पीवीसी का आप बना सकते हो, तो आपको ये सस्ते में पड़ेगा। और दोस्तों मैंने यहाँ पर स्पीकर कनेक्शन करने के लिए सॉकेट लगाया है और यहाँ पर दोस्तों ये जो 12 वोल्ट डीसी इनपुट करने के लिए भी मैंने यहाँ पर सेट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों मैं जो 4440 ic board है वो मैं इस कैबिनेट के अंदर दोस्तों में मैं सेट कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर बोर्ड का पूरा कनेक्शन कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने इस कैबिनेट में सब कुछ सेट कर लिया है, बास, ट्रेबल, बैलेंस और वॉल्यूम सब कुछ मैंने यहाँ पर दोस्तों कनेक्शन कर लिया है। एक ऑन ऑफ स्विच भी लगाई है और यहाँ पर मैंने स्पीकर का भी कनेक्शन किया है। देख सकते हो चैनल 1 2 का मैंने सॉकेट के साथ सोल्डरिंग कर दिया है। 4440 बोर्ड को भी मैंने यहाँ पर स्क्रू के ज़रिए एकदम कस के मैंने सेट कर लिया है। और दोस्तों ये जो 12 वोल्ट की जो दो वायर थी ब्लैक रेड, उसे दोस्तों मैंने यहाँ पर कनेक्शन कर दिया है 12 वोल्ट के लिए डीसी। अगर दोस्तों आप इस बोर्ड को एसी वोल्टेज के साथ चलाना चाहते हो तो दोस्तों यहाँ पर एसी वोल्टेज के लिए कोई कनेक्शन नहीं दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर दोस्तों जो ब्रिज रेक्टिफायर लगा हुआ होता है वो नहीं है। तो यहाँ पर दोस्तों ब्रिज रेक्टिफायर लगा हुआ होता है तो दोस्तों आप 12 वोल्ट का जो ट्रांसफार्मर है उस उसको दोस्तों यहाँ पर कनेक्शन करके इसको चला सकते हो। लेकिन दोस्तों इसमें ब्रिज रेक्टिफायर नहीं दिया है। तो दोस्तों इसके लिए मैं एक अलग से video बनाऊंगा, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसका नेक्स्ट video बनाऊंगा तो आपको दोस्तों इसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और इस बोर्ड के अंदर ऑडियो इनपुट करने के लिए मैं यहाँ पर लगाऊंगा एक ब्लूटूथ पैनल। तो दोस्तों इस ब्लूटूथ पैनल को मैं सेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों आपको मेरे video अच्छे लगे हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो फाइनली मैंने यहाँ पर ब्लूटूथ पैनल और वॉल्यूम के कनेक्टर जो होते हैं सब कुछ मैंने यहाँ पर कनेक्शन कर लिया है। और दोस्तों ये जो ब्लूटूथ पैनल है उसका वायरिंग भी मैंने कनेक्शन कर लिया है। तो ये कनेक्शन करने के लिए दोस्तों एकदम बिल्कुल आसान है। ग्राउंड का वायर ग्राउंड के साथ और लेफ़्ट का वायर लेफ़्ट और राइट के साथ कनेक्शन करना है। और दोस्तों ये रेड और ब्लैक प्लस और माइनस फाइव वोल्ट इनपुट करने के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने सब कुछ कनेक्शन कर लिया है। और ये जो ऑन ऑफ स्विच है उसके साथ मैंने अभी कनेक्शन नहीं किया है। तो दोस्तों उसका मैं नेक्स्ट video लाऊंगा तो उसमें दोस्तों इस स्विच का मैं उपयोग आपको बताऊंगा। तो अभी मैं इसके साथ मैंने कुछ कनेक्शन नहीं किया है। और दोस्तों मैंने इस एम्पलीफायर में एक यहाँ पर एक लाइट इंडिकेटर भी लगाया है ताकि हमें पता चले कि हमारा एम्पलीफायर ऑन है या ऑफ है। तो दोस्तों ये जो लाइट है इसी के साथ मैंने एक वन के का रजिस्टर कनेक्शन किया है और सीधा उसे दोस्तों मैंने जो बारह वोल्ट हम यहाँ पर लेते हैं वहाँ पर मैंने सीधा कनेक्शन कर लिया है प्लस और माइनस के साथ। तो उसके बाद दोस्तों मैं इस amplifier board का मैं टेस्ट करने वाला हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर लिए है एक बारह वोल्ट की बैटरी और दोस्तों एक मैंने स्पीकर भी कनेक्शन कर लिया है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर इस बोर्ड के साथ में पावर कनेक्शन करता हूँ। तो अभी मैंने दोस्तों इस एम्पलीफायर के साथ मैंने यहाँ पर एक एसडी कार्ड लगाया है। तो एसडी कार्ड में दोस्तों ये म्यूज़िक चल रहा है। अगर दोस्तों आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में जाकर आप हमें पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अब हम मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।